दोस्तों, मुन्ना पापा यूएसए चैनल में आप सभी का स्वागत है।
आप सभी दर्शकों का स्वागत है।
आज का हमारा वीडियो का टॉपिक है यूएस में स्टोरेज और parking. हम मुन्ना पापा से बात करेंगे कि उनने किस तरीके से मेरा फिलाडेल्फिया स्टोरेज देखा, कुछ सामान भी ऑर्गेनाइज किया और हम अपने घर की parking की बात करेंगे किस तरीके से हमारे घर के नीचे पेड parking है, जहाँ पर सब लोगों की रिजर्व parking है, एक parking का नंबर दिया गया है। और हम बात करेंगे न्यूयॉर्क सिटी में मेरे ऑफिस की parking की और उसके बाद हम आपको सब जगह के प्राइसेस भी बताएँगे, स्टोरेज के प्राइस भी बताएँगे और parking के प्राइस भी बताएँगे। तो पहले तो मैं मुन्ना पापा से ये जानना चाहूँगा कि क्या इंडिया में उन्होंने कभी ऐसे स्टोरेज देखे थे जिस प्रकार के स्टोरेज अमेरिका में फिलाडेल्फिया में जो मैं ले गया था वैसे?
नहीं, मैंने भारत में ऐसे स्टोरेज नहीं देखे। यहाँ पे उन्नत रूप से जो स्टोरेज है वो ऐसी ऐसी है और उनमें पाँच पाँच छः छः मंजिलें लिफ्ट से जाते हैं। बहुत अच्छी सुरक्षित व्यवस्था है वहाँ पर, तो यहाँ बहुत अच्छी व्यवस्था है।
और स्टोरेज में हम घुसे थे तो हमें R F I D use करना पड़ता है, एक टैग ऐसा होता है।
जी हाँ जी हाँ, एक कार्ड से ही मतलब वो लिफ्ट चलती है और ऊपर जाकर हम अपने गैरेज में अपना सामान रखते हैं।
तो दोस्तों R F I D based card होते हैं, जिस अगर वो कार्ड किसी के पास नहीं है तो हर अकाउंट होल्डर को एक ही कार्ड मिलता है और उस कार्ड के थ्रू ही लेफ्ट और गेट खुलते हैं। अगर वो कार्ड किसी के पास नहीं हो तो स्टोरेज में वो नहीं जा सकता। दिन के टाइम में ही स्टोरेज में हम गए थे और वहाँ पर रिसेप्शन पे एक जना होता है, सिक्योरिटी गार्ड या इस प्रकार की कोई चीज़ें नहीं होती है, हालाँकि हर जगह कैमराज लगे हुए होते हैं। तो ये जो स्टोरेज था हमारा, इसकी जो प्राइस आती है वो आती है डेढ़ सौ डॉलर और इसकी साइज़ आती है ten by ten square foot. ये स्टोरेज फिलाडेल्फिया में है और लगभग लगभग सब स्टोरेज की प्राइस डेढ़ सौ से दो सौ डॉलर होती है और उनकी साइज़ होती है दस बाय पाँच या दस बाय दस फुट। तो उस स्टोरेज में ना चूहे और कॉकरोच कुछ भी नहीं होते हैं, वो बहुत ही क्लीन होते हैं, एयर कंडीशन होता है और वो लोग नज़र भी रखते हैं कि वहाँ पर कोई लंबा टाइम रात नहीं बिताए, क्योंकि स्टोरेज का पर्पज़ सामान स्टोर करना है, वहाँ पर रहना नहीं है। तो हम अपना सामान ऑर्गेनाइज करके कुछ सामान, जैसे कि विंटर के कुछ सामान जो हमें यूज़ नहीं करना है, या फिर कार सुधारने का सामान, या फिर कुछ कुकिंग का सामान, या फिर कुछ कंप्यूटर का सामान जो हम नहीं यूज़ करते हैं, वो हम स्टोरेज में रख के आ जाते हैं। तो अब मैं मूव करता हूँ नेक्स्ट सेक्शन जो कि है parking का सेक्शन। सबसे पहले हम बात करते हैं हमारे घर की parking. हमारे घर के नीचे हमने एक parking परचेज की है, जो parking के लिए हमें एक रिमोट मिला है। उस रिमोट को जैसे ही हम दबाते हैं तो parking का गेट खुल जाता है और हमें एक डेडिकेटेड स्पॉट है जिस स्पॉट पे सिर्फ हम ही पार्क करेंगे और कोई और पार्क नहीं कर सकता। तो मैं मुन्ना पापा से पूछूँगा कि इंडिया में पेड parking, रिमोट parking क्या घरों के आसपास इसी तरीके की होती है इस, या उनने किस प्रकार की इंदौर में या इंडिया में parking देखी थी?
सामान्यतः तो ऐसी parking मैंने इंदौर में या भारत में ऐसी देखी नहीं है। सब सब रोड पर ही अपनी गाड़ियाँ खड़ी करते हैं जहाँ सुरक्षा का अभाव रहता है। तो ये यहाँ की बहुत अच्छी व्यवस्था है कि एक कैंपस में 40 से 50 कारें सुरक्षित खड़ी की जाती है और इलेक्ट्रॉनिक गेट से खुलता है, इलेक्ट्रॉनिक गेट बंद होता है।
तो दोस्तों, यहाँ सिक्योरिटी गार्ड नहीं है तो हर चीज़ के लिए एक रिमोट कंट्रोल देता है parking वाले, उस पर एक बटन होता है और जब आप वो बटन दबाते हैं तो parking का गेट खुल जाता है। बॉम्बे दिल्ली में बड़े बड़े अपार्टमेंट में इस प्रकार की सुविधा है, लेकिन बाकी छोटे शहरों में जनरली लोग सड़क पे ही पार्क करते हैं। यहाँ पर भी सड़क पे पार्क करने का ऑप्शन है, पर वहाँ पर समय समय पर गाड़ी मूव करनी पड़ती है क्योंकि स्ट्रीट क्लीनिंग होती है। तो अगर आप स्ट्रीट क्लीनिंग पर गाड़ी नहीं मूव करते हो, जैसे ट्यूसडे और थर्सडे को तो आपको वो लोग टिकट दे देते हैं। इस कारण से इस parking में आप गाड़ी हमेशा रख सकते हैं, जो कि बिल्डिंग मैनेजमेंट प्रोवाइड करता है। तो अब हम बात करेंगे कि किस तरीके से ऑफिस के पास न्यूयॉर्क में parking थी। सबसे पहले मैं बताता हूँ कि जो घर के पास वाली parking है, इसकी प्राइस आती है 100 से 120 डॉलर। अगर आप लंबे टाइम की लो 12 महीने की, तो वो आपको पचासी नब्बे डॉलर भी कर देते हैं अगर आप लॉन्ग टर्म लीज लो तो। तो मंथली और एनुअल आपको दो तरीके की parking यहाँ पर लेनी पड़ती है। और दूसरी parking अब मैं बात करूँगा न्यूयॉर्क सिटी में, जिसपे कि जो मेरे ऑफिस के पास थी, जिसपे कि हमने गाड़ी पार्क की थी और वहाँ से हम ऑफिस के अंदर बिल्डिंग में, जो कि मॉल जैसा था, वहाँ घूमने गए थे। तो मैं मुन्ना से पूछूंगा कि क्या उन्हें याद है, क्योंकि इस बात को कुछ समय भी हो गया कि किस तरीके से हमने गाड़ी पार्क की थी और पैदल चल के ऑफिस बिल्डिंग में गए थे। अब आपको कुछ याद है वहाँ पर?
जी हाँ, हाँ, बहुत अच्छी बड़े स्तर पर बड़ी पार, parking थी। वहाँ बहुत सारी गाड़ियाँ खड़ी थी और लाइट की व्यवस्था भी थी और वो बिल्कुल ग्राउंड के नीचे सारी आने जाने का रास्ता था।
तो दोस्तों, न्यूयॉर्क सिटी में parking की प्राइसेस है ढाई सौ से साढ़े तीन सौ डॉलर पर मंथ, और ऑफिस से अगर आप लो तो हो सकता है आपको कभी डिस्काउंट मिल जाए, वरना वहाँ पर ढाई सौ से साढ़े तीन सौ डॉलर पर मंथ की parking है न्यूयॉर्क सिटी के अंदर। हम सिटी से थोड़ा दूर हैं तो रेसिडेंशियल parking फिर भी सौ एक सौ बीस में मिल जाती है। तो ये थे हमारे parking के रेट्स और parking की जगह। तो जैसे कि अगर मैं ऑफिस जाऊँ तो घर पे मुझे पार्क करने के 120 डॉलर लगेंगे, अगर मैं मैक्स वाली साइड बात करूँ, और ऑफिस में पार्क करने के मुझे ढाई सौ से तीन सौ डॉलर तक लग जाएंगे। तो अब देखिए दोस्तों कि सिर्फ parking parking में ही किसी व्यक्ति के साढ़े तीन सौ से साढ़े चार सौ डॉलर खर्च हो जाते हैं बड़े बड़े शहरों में, जैसे न्यूयॉर्क, न्यू जर्सी और फिलाडेल्फिया। तो दोस्तों ये था हमारा parking का वीडियो और storage का वीडियो। अगर आप और यूएस लाइफ के बारे में जानना चाहते हैं तो हमें कमेंट कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आप हमारे और वीडियोस ढूंढ सकते हैं हैशटैग मुन्ना पापा USA.
धन्यवाद दोस्तों।